नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस 24 फर्स्ट एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ नुकमा खोबरी और उख करते कुछ खास ख़बरों की और चंडिकड मेर चुनाव में भी बड़ी हेरा फेरी बीजेपी में अलपसंध्यक मौचा का पधाधिकारी नियूक तुखा चुनाव में पिठासीन अधिकारी विपक्षकारों बीजेपी ने अपने अलपसंध्यक मौचा के पधाधिकारी को बनाया था पिठासीन अधिकारी पिठासीन अधिकारी ने अपने हाथों से विपक्ष के आठ्मतों पर लगाया निशान और कर दिया आठ्मतों को इंवैलिड बीजेपी ने पहले चुनाव को किया स्थागित फिर तया हुई चुनाव के दूसरी तारीख और फिर रची कई साजेश बीजेपी के पास थे सिर पिठासीन अधिकारी अनिल मसीह का विडियो सोशल मीडिया पर हो रहा जमकर वाइरल लोग कर रहे तरह तरह की चल जाए आक रोश में वेवक्ष कहा कि देश द्रोही है बीजेपी का ये अल्पुसंच्यक मौर्चा का पधादिकारी चुनाव का पिठासीन अधिकारी आप उसको प्रिसाइडिंग अफसर बनाया यानि कि जो शक्स घोशित भाजपा का सदस्य है उनका ओफिस बीरर है पधादिकारी है उस माइनौरिटी विंग के सेक्रेटरी को प्रिसाइडिंग अफसर बनाकर उसकी देखरेख में चुनाव कराने की घोशना करी चुनाव में जब वोटिंग समाप्थ हुई और काउंटिंग की बारी आई तो इस भाजपा के ऑफिस बेरर प्रिसाइडिंग अफसर ने किसी भी पार्टी के इलेक्शन एजेंट को आगे नहीं आने दिया आप सब जानते हैं आप सब चंदिगट मेर चुनाव देखते आए हैं जब भी वोटों की गिंती होती है तो इलेक्शन एजेंट तमाम पार्टियों की इलेक्शन एजेंट अपनी आखों के सामने काउंटिंग टेबल पे खड़े होकर काउंटिंग करवाते हैं लेकिन पहली बार इतिहास में देखा गया कि इलेक्शन एजेंट्स को दूर कर दिया गया उन्हें टेबल के नस्दीक नहीं आने दिया गया और उसके बाद जो हुआ आपने देखा कि कैसे भाजपा के इस पदधिकारी ने जो प्रिसाइडिंग अफसर था आज के चुनाव का उसने अपने पैन से बैलिट पेपर पर इंक लगा लगा कर उस सारे बैलिट पेपर को इन्वैलिड किया और फिर चुनावों की गिंती म वोटिंग में वोट काउंटिंग में उस एक-एक बैलिट पेपर को इलीगल गोशित किया पहली बार चंदिगर्ड मेर चुनाव में कुल 36 वोटों में से 8 वोट इन्वैलिड गोशित कर दिये गए इतिहास में आज तक नहीं हुआ आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के गटबंदन को 20 वोट पढ़ने थे हमें 12 वोट पड़े और हमारे 8 वोट इन्वैलिड गोशित कर दिये गए और भाजपा का एक भी वोट इन्वैलिड नहीं गोशित किया गया भाजपा के और उनके कुल वोट 16 थे उनको 16 वोट पड़े और आम आदमी पार्टी के 20 में से 8 वोटों को इन्वैलिड यानि की अवैद गोशित करके हमारे वोटों को घटा कर 12 कर दिया गया साथियों जब भी किसी भी वोट को अवैद गोशित किया जाता है या इन्वैलिड करार दिया जाता है तो उस वोट को दोनों पार्टियों के काउंटिंग एजेंट को दिखाया जाता है अवैद गोशित करने से पहले यह dummy ballot paper है जो मैं आप सब के सामने लाया हूँ जब counting के दौरान इस प्रकार के ballot paper को illegal घोशित किया जाता है तो presiding officer अगर मान लीजे मैं presiding officer हूँ तो मैं दोनों पार्टियों के election agent को वो दिखाऊंगा ballot paper की देख लीजे या इंक के निशान बाहर लगा हुआ है यह invalid है मैं ऐसे अवैद घोशित कर रहा हूँ ऐसे दोनों पार्टियों के election agent को दिखाया जाता है और दिखाने के उपरांथ उनकी सहमती से और जो DC चुनाव है जो deputy commissioner बैठे हैं उनकी सहमती से इस vote को अवैद घोशित किया जाता है लेकिन आज यह नहीं हुआ आज ना election agent को दिखाया गया ना DC को दिखाया गया और बस एक एक कर आम आदमी पार्टी के वोटों को और Congress पार्टी के वोटों को अवैद घोशित कर दिया गया यह दिखाता है कि भारतिये जनता पार्टी इतने छोटे से एक mayor के चुनाव में municipal corporation के mayor के चुनाव में अगर इस प्रकार की गैर कानूनी असम्विधानिक घटनाएं को अंजाम दे सकती है तो आप सोचिए कि लोगसबा चुनाव की हार देखते हुए ये लोग क्या करेंगे क्या भाजपा इस देश को North Korea बनाना चाहती है कि इस देश में चुनाव ही ना हो और चुनाव सिर्फ उसी स्थिती में हो जहां भारतिये जनता पार्टी पूरी machinery को रिक करकर पूरी चुनावी प्रोसेस को विशियेट करकर चुनाव जीत सके साथियों मैं अनिल मसी जो भारतिये जनता पार्टी के minority wing के पददिकारी हैं और आज के presiding officer है उनके खिलाफ कारवाई की मांग करता हूँ आप राधिक मामला दर्ज होना चाहिए और उनकी गिरफतारी होनी चाहिए ऐसे लोग और ऐसी पार्टियां जो हमारे देश की लोकतंतर की सरयां अकले इतना ही खौपरों का सिलसिला लगातार जारी हैं आप बने रहें न्यूस 24 फरस्ट एक्सप्रिस के साथ नमस्कार